वाले हैं NZ versus SCO, New Zealand versus Scotland, ICC men's T twenty world cup का काफी इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है। न्यूजीलैंड की क्या प्लेइंग इलेवन रहेगी वो आपको बताएंगे, स्कॉटलैंड की क्या प्लेइंग इलेवन रहेगी वो आपको बताएंगे। साथ ही साथ आपको यहाँ पर जो है पिच से रिलेटेड जो है जो डीपली इंफॉर्मेशन है वो आपके साथ में शेयर करेंगे। इस Venue पे कितने इंटरनेशनल मैचेस हुए हैं, कितने जो है डोमेस्टिक मैचेस हुए हैं, दोनों ही टीम के लास्ट फाइव जो है यहाँ पे हेड टू हेड के रिकॉर्ड्स और रिसेंट परफॉर्मेंस आपको बताएंगे। दोनों ही टीम की प्लेइंग इलेवन है और यहाँ पर जो है प्लेयर के स्टेट्स हैं। तो यार वीडियो काफी इंटरेस्टिंग हो जाती है और वीडियो को लास्ट तक देखना यार, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं Scotland versus New Zealand Dream11 का। ये जो है आपको बता दें सुपर बारह का ग्रुप दो का बत्तीस नंबर मैच है आईसीसी मेंस टी ट्वेंटी का। तीन बज के तीस मिनट पे खेला जाएगा। Dubai International Cricket Stadium Dubai के Venue पे ये मैच स्टार्ट होगा। अगर हम बात करें यहाँ की पिच रिपोर्ट की, देखो यहाँ की जो पिच है ना यार, वो मतलब आईपीएल में जब चल रहा था तो थोड़ी अच्छी थी बैटिंग के लिए, लेकिन अभी जो है हमें अच्छा स्कोर कार्ड देखने के लिए इस Venue पे नहीं मिला है। यहाँ पे अगर मैं बात करूं काफी लो स्कोरिंग जो है मैच रह रहा है और जो भी टीम यहाँ पे टॉस वन करेगी वो जो है पहले यहाँ पर बॉलिंग लेना जो है प्रेफर करेगी, तो ये भी चीज अपने ध्यान में आप रखिएगा। आज जो है दो मैचेस होने वाले हैं और ग्रुप बारह ग्रुप दो के, जिसमें जो है India अफगानिस्तान के साथ में खेलेगा और न्यूजीलैंड जो है स्कॉटलैंड के साथ में खेलेगा। इस Venue पे अगर आप देखोगे तो सात जो है टोटल यहाँ पे मैचेस हुए हैं वर्ल्ड कप के, जिसमें एवरेज स्कोर 130 रन है। बहुत सारे लोग यार गलत इंफॉर्मेशन भी आपके साथ में शेयर करते हैं, तो यार उस पर भी आपको केयर करना चाहिए। टोटल इस Venue पे सात मैचेस हुए हैं, ठीक है, और उसके हिसाब से 130 रन एवरेज स्कोर है। इस Venue पे न्यूजीलैंड की टीम ने अभी तक आपको बता दें सात मैचेस खेले हैं, जिसमें सिर्फ दो मैचेस विन किए हैं। स्कॉटलैंड की टीम ने आठ मैचेस खेले हैं, जिसमें उन्होंने चार मैचेस विन किए हैं। टी ट्वेंटी स्टैटिक्स की बात करें तो टोटल इस Venue पे उनहत्तर मैचेस हुए हैं, चौंतीस बार बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम और चौंतीस बार बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। एवरेज स्कोर 144 रन है, हाईएस्ट स्कोर 211 रन है, लोएस्ट स्कोर यहाँ पे पचपन रन है। स्कोरिंग पैटर्न अगर आप देखोगे 150 रन से नीचे का स्कोर उनतालीस बार बना है, 150 से 170 रन के बीच में 19 बार बना है, 170 से 190 के बीच में पांच बार और 190 से अब जो है यहाँ पे छह बार बना है। तो यार Venue के डिटेल्स ये थी। डोमेस्टिक मैचेस की बात करें टोटल 106 मैचेस हुए हैं, बयालीस बार बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम और तिरसठ बार जो है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। एवरेज स्कोर 155 रन है, हाईएस्ट स्कोर 219 रन, लोएस्ट स्कोर उनसठ रन है। स्कोरिंग पैटर्न भी लिखा हुआ है, सात बार यहां पर जो है आईसीसी मेंस के जो मैचेस रिसेंटली हुए हैं, सातों बार बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। उसके पहले आपको बता दें आईपीएल में तेरह मैचेस हुए थे सेकंड वे में आईपीएल के, चार बार बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम, नौ बार यहां पर जो है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने विन किया। पेसर्स और स्पिनर्स को कितने विकेट मिले तो स्पिनर को 40 विकेट और पेसर्स को 104 विकेट। तो डेफिनेटली पेसर्स को भी जो है अच्छा यहां पे एडवांटेज रहता है। इस Venue पे जो लास्ट मैच हुआ था वो हुआ था India और न्यूजीलैंड का, आठ विकेट से जो है न्यूजीलैंड ने चेस करते हुए विन किया। उसके पहले यहां पर इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का मैच हुआ था, आठ विकेट से जो है यहाँ पे इंग्लैंड ने चेस करते हुए विन किया। विकेट्स कितनी गिरी हैं वो इंपॉर्टेंट है, तो सात दिन नौ विकेट, दस दो बारह विकेट, छह पांच ग्यारह विकेट, छह तीन नौ विकेट, आठ दो दस विकेट। तो जनरली आप देख सकते हो दस से ग्यारह विकेट जो है गिरती है। एवरेज स्कोर क्या निकल के आता है, 140 से 150 रन के आसपास जो है एवरेज स्कोर निकल के आता है कि इतना जो है यहां पर स्कोर बन सकता है। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लग रही हो, वीडियो अच्छी लग रही हो, हमारे द्वारा मेहनत जो की गई है इस वीडियो में वो आपको अच्छी लग रही हो तो यार वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना। आपका एक लाइक हमें जो है काफी सपोर्ट करेगा यार, काफी मोटिवेशन मिलता है आप लोग अगर लाइक करते हो तो। तो सो जो लोग भी वीडियो को लाइक करते हैं उनको बहुत बहुत यार धन्यवाद। तो वीडियो को लाइक आप जरूर से किया करें। अगर हम बात करें इस वेन्यू यहाँ पे दोनों ही टीम की कंपेरिजन अगर आप करोगे तो स्कॉटलैंड का बैटिंग एवरेज 155 रन है, जबकि न्यूजीलैंड का बैटिंग एवरेज आप निकालोगे तो 171 रन है। बॉलिंग इकोनॉमी अगर आप देखोगे तो यहां पर स्कॉटलैंड की बॉलिंग इकोनॉमी जो है 8.32 है, जबकि आप अगर न्यूजीलैंड की बॉलिंग इकोनॉमी देखोगे तो भाई 8.28 है। तो डेफिनेटली ऑन बोर्ड भी आपको जो है ऑन पेपर यहां पर इस न्यूजीलैंड की टीम जो है काफी स्ट्रांग दिखाई दे रही है। हेड टू हेड की बात करें तो यार सिर्फ एक ही मैच हुआ है इन दोनों ही टीम्स के बीच में, वो भी हुआ था भाई 2009 में। 2009 में जो मैच हुआ था उसको न्यूजीलैंड ने यार विन कर लिया था। उसके बाद यहाँ पे कोई सा भी रिकॉर्ड नहीं है। न्यूजी यहाँ पे आप देख सकते हो न्यूजीलैंड ने इसको चेस करते हुए जो है सात विकेट से विन किया था। ओनली जो है नवासी रन बना पाई थी स्कॉटलैंड की टीम, हालांकि उन्होंने विकेट्स नहीं गंवाए थे। यहाँ पे अगर पॉइंट्स टेबल भी आप देखोगे तो न्यूजीलैंड की टीम ने दो मैचेस खेले हैं, एक मैच विन किया है, एक मैच लॉस किया है, पॉइंट्स टेबल में थर्ड पोजीशन पे है। स्कॉटलैंड की टीम की बात करें, दो मैचेस खेले हैं, दोनों मैच हारे हैं, पॉइंट्स टेबल में जो है सिक्स पोजीशन पे है। दोनों ही टीम के यहाँ पे रिसेंट परफॉर्मेंस है। न्यूजीलैंड अपना लास्ट वाला मैच विन करके आ रही है, जबकि स्कॉटलैंड अपने लास्ट के जो है दोनों मैच हार के आ रही है। यहाँ पर किस जो है लास्ट फाइव मैचेस की डिटेल्स है दोनों ही टीम की, न्यूजीलैंड की और स्कॉटलैंड की, तो वो भी आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। बात करेंगे यहां पर हम जो है प्लेइंग इलेवन की, तो सबसे पहले हम स्कॉटलैंड की प्लेइंग इलेवन देखते हैं। जॉर्जो मुंशी के साथ में मैट क्रॉस ओपन करेंगे, वन डाउन पे कॉलम मैकलॉइड है, उसके बाद रिचर्ड बैरिंगटन है और उसके बाद सी वैलेंस है, माइकल लिस्क है, सी ग्रिप्स है, उसके बाद जो है मार्क वाट है, जोस डेवी है, सुफियन शरीफ है और ब्रेड व्हील है। तो ये स्कॉटलैंड की प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। इनके प्लेयर रोल भी हमने लिखे हुए हैं, तो ये भी आप देख सकते हो। Left handed batsman George Munsey, right handed batsman जो है मैथ्यू क्रॉस। तो लेफ्ट हैंडेड राइट हैंडेड का कॉम्बिनेशन भी आप डेफिनेटली यहां पर पढ़ सकते हो। अगर हम बात करें यहां पर न्यूजीलैंड की तरफ से, मार्टिन गुप्टिल के साथ में डेरियल मिचेल ओपन करेंगे, वन डाउन पे केन विलियमसन है, उसके बाद डेविड कॉनवे है, गैलन फिलिप्स है, जेमी निशम है, मिशेल सैटनर है, टीम साउदी है, इस सोडी है, ट्रेंट बोल्ट है, एडम मिलने हैं। ये जो है न्यूजीलैंड की यहाँ पर प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। इनके प्लेयर रोल भी हमने लिखे हुए हैं, प्लेयर रोल से आपको काफी हेल्प मिलेगी। Left handed batsman Mitchell Santner, Jimmy Neesham और साथ ही साथ यहाँ पे डेविड कॉनवे। तो ये तीन आपको लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन मिलते हैं। मार्क वाट जो है इनको परेशान कर सकते हैं, ये चीज आप ध्यान दीजिएगा।
स्कॉटलैंड की अगर परफॉर्मेंस आप देखोगे, लास्ट के चार जो इन्होंने मैचेस खेले हैं उसमें जॉर्जो मुंशी भाई स्टार्ट तो अच्छा मिला है, बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पाए हैं, लास्ट मैच में जीरो पे आउट हुए। कोलम मैक्लॉयड भी लास्ट मैच में जीरो पे, बैरिंगटन भी लास्ट मैच में जीरो पे। और इवन अगर मैं बात करूं तो ये दो कॉलम मैक्लॉयड और रिचर्ड बैरिंगटन है, ये दोनों जो है दो दो बार जीरो जीरो दे चुके हैं। आज वाले मैच में डेफिनेटली इनका खाता खुलना चाहिए और कुछ अच्छा स्कोर जो है कर सकते हैं। देखो काइले कुटे जो है यहां पर आप खेलते हुए दिखाई देंगे या फिर जो है सी बैलेंस खेलते हुए दिखाई देंगे, तो ये भी आप जरूर से ध्यान दीजिएगा। इनकी लास्ट मैच की बॉलिंग अगर आप देखोगे, ब्रैड व्हील चार ओवर पूरे डालते हैं, सी ग्रिप्स चार ओवर पूरे डालते हैं, मार्क वाट चार ओवर पूरे डालते हैं, बाकी सुफियान शरीफ भी चार ओवर पूरे डालते हैं। डेवी को लास्ट मैच में सिर्फ दो ओवर मिला था, जबकि वो भी चार ओवर पूरे डालते हैं। और आपको मैं बता दूं, पावर प्ले में गेंदबाजी करते हैं और डेथ में भी गेंदबाजी करते हैं। डेथ के इनके पास स्पेशलिस्ट है सुफियान शरीफ और जो है ब्रैड व्हील, तो इन पर भी आपकी निगाहें बनी रहनी चाहिए। न्यूजीलैंड की तरफ से बात करें, मार्टिन गुप्टिल ने दोनों मैचेस खेले हैं, स्टार्ट अच्छी मिली है, दस रन से आगे गए हैं, लेकिन बीस रन क्रॉस नहीं कर पाए। डेरियल मिचेल ने लास्ट मैच में भाई 49 रन की इनिंग्स खेली, बहुत ही अच्छी इनिंग्स खेली। केन विलियमसन एज यूजुअल हमेशा की तरह जो है वही 25 रन 30 रन करके आ रहे हैं, तो लास्ट मैच में 33 नॉट आउट किया। डेविड कॉनवे पहले मैच में 27, दूसरे में सात दो रन नॉट आउट किए थे और ये मैच जो है जीत गए थे। इनकी तरफ से अगर आप बॉलिंग देखोगे तो मात्र जो है पांच बॉलर इन्होंने यूज किए थे। इनके पास काफी सारे बॉलर्स हैं, जैसे कि जैमी निशम हो गए या फिर इवन डेरियल मिचेल भी जो है कभी-कभी बॉलिंग कर लेते हैं। तो डेरियल मिचेल को तो छोड़ दे, अगर जैमी निशम ने लास्ट मैच में भाई बॉलिंग नहीं कराई थी, तो ये आपको ध्यान देना चाहिए। टीम सेफर्ट लास्ट मैच खेले नहीं थे, तो ये भी ध्यान दीजिएगा। ट्रेंट बोल्ट है, टीम साउदी है, मिशेल सैंटनर है, एडम मिलने है और इस सोडी है। तो ये जो है यहाँ पर इनकी प्लेइंग इलेवन लास्ट मैच की बॉलिंग परफॉर्मेंस है। वहीं अगर मैं बात करूं टीम सेफर्ट की जगह पे लास्ट मैच में इन्होंने जो है एडम मिलने को अपने टीम में खिलाया था और उनसे जो है फुल चार ओवर डलवाए थे। मिलने ने क्या किया था, चार ओवर डाले थे, तीस रन और एक विकेट लेकर गए थे, पांचवा, नौवां, पंद्रहवां और अठारहवां ओवर डाला था। तो ये भी डिटेल्स आप यहां पर पढ़ सकते हो। और भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना, क्योंकि मैं सारी वीडियोस लगभग लगभग सारे मैचेस की मैं कवर करता हूं जितना भी हो पाता है, और मैं आपको बेस्ट जो है यहाँ पर स्टैट्स और रिकॉर्ड जो है प्रोवाइड करता हूं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जोर से जो है प्रेस कर देना, ताकि आपको dream11 team की प्रेडिक्शन जो है डेली देखने के लिए मिले। टॉप पिक्स की अगर हम बात करें, सी ग्रिप्स रहेंगे, मिशेल सैंटनर रहेंगे, Tim Southee, Kane Williamson, Matt Cross और रिचर्ड बैरिंगटन, ये जो है टॉप पिक्स में आते हैं, की प्लेयर्स हैं, इनको जो है आपको अपनी टीम में लेना चाहिए। Captaincy vice captaincy Kane Williamson, Trent Boult, Tim Southee, ये तीनों जो है I think मेरे हिसाब से बेस्ट रहने वाले हैं। तो जीएल में यार इनको जरूर से जो है ट्राई कर लीजिएगा। दोनों ही टीम की यहां पर स्क्वाड डिटेल लिखी हुई है, स्कॉटलैंड की फुल स्क्वाड डिटेल है, न्यूजीलैंड की फुल स्क्वाड डिटेल है, तो दोनों ही टीम की स्क्वाड डिटेल भी आप पढ़ सकते हो। और हाँ भाई, ये आपका अपना ही टेलीग्राम का चैनल है यार, तो Telegram Channel पे आप जरूर से जुड़ जाना। वीडियो का डिस्क्रिप्शन आप चेकआउट करिए, वहां पे आपको Telegram Channel की लिंक मिलेगी।
Telegram Channel के लिंक से आपको चले आना है। dream11 team के प्रेडिक्शन और जो है प्लेइंग इलेवन, टॉस की इंफॉर्मेशन, ये सारी चीजें जो है आपको Telegram Channel पे मिलती हैं। कब? जब मैच स्टार्ट होना रहता है तब, और वो काफी जो है फायदेमंद रहता है आपके लिए। विकेट कीपर सेक्शन से शुरुआत करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन में अगर मैं बात करूं तो डेविड कॉनवे मिलते हैं, मैट क्रॉस मिलते हैं और सी वैलेंस आपको मिलते हैं। जिसमें अगर बेस्ट ऑप्शन की बात करें तो यार डेविड कॉनवे बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं, लेकिन यार बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे है, फिर भी मैं लेके जाऊंगा। मैट क्रॉस को अपनी टीम में लिया है। अगर मैं बात करूं यहां पर बैटिंग सेक्शन में केन विलियमसन, मार्टिन गुप्टल और अगर मैं बात करूं यहां पर तो रिचर्ड बैरिंगटन को अपनी टीम में लेके जा रहा हूं। आप यहां पे चाहो तो यार गैलन फिलिप्स को भी लेके जा सकते हो, जॉर्जो मुंशी को भी लेके जा सकते हो, कॉलम मैकलोड को भी मैंने प्रेफर नहीं किया है। सी ग्रिप्स हमारी टीम में आएंगे, डेरियल मिचेल हमारी टीम में आएंगे, अच्छा कर रहे हैं दोनों। माइकल लिस्क को आप चाहो तो ले सकते हो यार, ग्रैंड लीग में जरूर से लिस्क को लेके जाना, बहुत बढ़िया जो है पिक रहने वाली है। यहाँ पे अगर मैं बात करूं ट्रेंट बोल्ट हमारी टीम में आएंगे, साथ ही साथ टीम सऊदी हमारी टीम में आएंगे और एडम मिलने हमारी टीम में आएंगे। देखो आपके पास एक यहाँ पे बॉलर लेना है, जे डेवी को ले लो। बॉलिंग का जो है अच्छा, मतलब हर मैच में अगर आप देखोगे तो भाई अच्छे विकेट्स जो है इन्होंने निकाले हैं, तो भाई काफी अच्छी जो है चॉइस रहने वाली है। काफी सारे लोग जो है लेके आने वाले हैं इस वाले मैच में, भले ही जो है फेल हो गए हो। सुफियान शरीफ की बात करें तो लास्ट के कुछ मैचेस में जो है इन्होंने भी जो है अच्छा किया है। स्टार्टिंग में जो है अच्छा नहीं स्कोर मिल पाया, लेकिन उसके बाद जो है हर मैच में लगभग एक विकेट लेके जा रहे हैं और डेथ में भी गेंदबाजी करते हैं। तो स्कॉटलैंड अगर जो है पहले अगर बॉलिंग करती है डेफिनेटली मैं सुफियान शरीफ को लेके जाऊंगा। अदरवाइज यहां पे अगर मैं बात करूं तो ब्रैड व्हील, मार्क बाट, सुफियान शरीफ और जो है जैक डेवी, ये जो है बेस्ट आपको ऑप्शंस मिलती है। इनमें से जिसको भी चाहो आप ले सकते हो। मैंने यहाँ पर जो है डेवी को प्रेफर किया है और डेवी को अपनी टीम में लेके जा रहा हूं। अगर हम बात करें यहाँ पर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए तो देखो यार आपको कुछ भी यहाँ पे सोचना नहीं है, डायरेक्टली आप यहाँ पे ट्रेंट बोल्ट को कैप्टन करो और टीम साउदी या फिर मिलने को वाइस कैप्टन करो। स्मॉल लीग की आपकी टीम जो है कुछ ऐसी ही होनी चाहिए, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि स्कॉटलैंड की पूरी टीम अगर जो है न्यूजीलैंड बॉलिंग करे पहले तो इनकी पूरी टीम जो है टिक पाएगी। तो यहां पर अगर हम बात करें तो डेविड कॉनवे को भी मत लेना यार, इनकी जगह पे मिशेल सैंटनर या फिर जो है किसी ऐसे बॉलर्स को ले सकते हो जिसका आपका दिल करे। तो ऐसी टीम्स हमारी कुछ बन के रेडी हुई है। टीम का फाइनल प्रीव्यू आपको बता देते हैं। मैट क्रॉस को लिया है, डेविड कॉनवे है, मार्टिन गुप्टल है, रिचर्ड बैरिंगटन है, केन विलियमसन है, डेरियल मिचेल है, सी ग्रिप्स है, टीम साउदी है, एडम मिलने है, ट्रेंट बोल्ट है और जैक डेवी है। ये हमारी टीम रहने वाली है न्यूजीलैंड वर्सेस स्कॉटलैंड के मैच में। I hope जो है हमारा वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और वीडियो अच्छा लगा हो मेरे भाई तो वीडियो को लाइक जोर से करना यार, और चैनल पे पहली बार आए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना। ऐसे ही चैनल को देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। मिलता हूं आपको अगली वीडियो में।